जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि माँ भगवती कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र में स्वागत करता हूं और माँ भगवती से प्रार्थना करता हूं कि वो आप पर सदा अपनी कृपा बनाए रखे। दोस्तों, आज हमका हमारा विषय रहने वाला शत्रु पक्ष को लेके। शत्रु एक ऐसा विषय है जो तकरीबन जो है आज हर घर में इसी विषय से कुछ ज़्यादा ही परेशानियां देखने को मिलती हैं। वो हो सकता है कुछ तंत्र मंत्र के द्वारा की जाती हो, कुछ हो सकता है कि केवल उनकी दृष्टि से ही ऐसा संभव हो जाता है, और कुछ लोगों में तो जो है अंधविश्वास भी ये देखने को मिलता है कि मेरे ऊपर कुछ तंत्र मंत्र का प्रयोग किया गया है। तो सटीक जानकारी तो दोस्तों इसकी जो है मिल सकती है, वो आपके कुंडली विश्लेषण से भी मिल सकती है और प्रश्न लगन के द्वारा भी इस प्रकार की जानकारियाँ प्राप्त हो सकती हैं। और कुछ जानकारी आज हम आपको बताएंगे जिनके माध्यम से आप ये पता लगा सकते हैं कि क्या आप इस तरह की जो है स्थितियों से परेशान हैं भी या नहीं है, या फिर आपका भ्रम है और इसका सटीक उपाय क्या रहने वाला है। क्योंकि काफ़ी रिसर्च करने के बाद ये महत्वपूर्ण उपाय हम आपके समक्ष लेकर आए हैं। आप इसका अद्भुत प्रयोग जब अपने जीवन में करेंगे तो इसका फल आपको निश्चित ही मिलेगा। तो दोस्तों, विषय पर आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा निवेदन आप लोगों से, यदि आप हमारे इस वीडियो को सोशल मीडिया के किसी भी माध्यम से आप देख रहे हैं तो संपूर्ण जानकारी आपको केवल आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर प्राप्त होगी। नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, आइए इस विषय पर आगे बढ़ते हैं। यदि आप शत्रु से परेशान हैं, थंबनेल से आपको ये जानकारी प्राप्त होगी है कि आज का हमारा विषय है शत्रु को लेके। शत्रु एक ऐसा विषय है दोस्तों जो हम अनसमझी सोच के साथ बना बैठते हैं और सामने वाला भी बगैर किसी सोच के ही हमसे शत्रुता बना लेता है। अगर हम अपने जीवन को गहराई से देखें कि ये ज़्यादा लंबा जीवन नहीं है, छोटा सा जीवन है, तो इसमें इस प्रकार की हम जो है नफरत भरे जहर को क्यों फैलाएं, ना फैलने दे ना फैलाएं। परंतु दोस्तों, ये लालच, मोह, लोभ एक ऐसी चीज़ें हैं जो हमें कहीं ना कहीं सच्चाई से दूर कर देती है कि जीवन छोटा सा है और इस छोटे से जीवन में हम लोग ऐसा समझते हैं जैसे कि हम अजर अमर रहने वाले हैं और हजारों प्रकार के शत्रुओं को पैदा कर लेते हैं या धक्के से बना लेते हैं या बन जाते हैं। तो कुछ लोग जो है तंत्र मंत्र का सहारा लेते हैं, कुछ लोगों की दृष्टियां ही इतनी खतरनाक होती है, नेगेटिविटी में ज़्यादा निवास करने वाले लोगों की दृष्टियां भी किसी तंत्र मंत्र से कम नहीं होती हैं। तो ऐसी परिस्थितियां दोस्तों, सर्वप्रथम तो मेरा निवेदन है कि शत्रु ना बने ना बनने दें।
छोटा सा जीवन है भाई, छोटे से जीवन में आनंद के साथ जीवन व्यापन करिएगा और प्रयास कीजिएगा कि कोई आपका शत्रु न बने। परंतु आज के टाइम में ये भी बड़ी प्रॉब्लम है कि यदि आप अच्छे से मेहनत कर रहे हैं, आपने व्यापार या आप जॉब में तरक्की कर रहे हैं, दो रोटी आप बड़े अच्छे से खा रहे हैं, परिवार आपका खुशहाल है, तो ये चीज़ आपको जो है कहीं ना कहीं खैरात में मिल जाती है। ये भी एक बड़ा विषय है। तो पहले विषय पर ही आगे बढ़ते हैं कि प्रयास करिएगा, क्योंकि शास्त्र क्या कहता है कि सर्वप्रथम तो प्रयास रहे कि शत्रु जो है बनना ही नहीं चाहिए। और शत्रु ज़्यादातर कौन बनते हैं अपने, जिनको हमारा हेद भेद होता है। किसी को ज़्यादा भेद ना दे। पहला निवारण तो यही रहेगा कि आप ज़्यादा शत्रु किसी से ना ज़्यादा प्यार प्रेम रखें, क्योंकि ज़्यादा प्रे-, प्यार प्रेम का दूसरा जो है प्रभाव होता है वो कहीं ना कहीं फिर शत्रुता बन जाती है, तो वो आपके वो नेगेटिव पॉइंटों को उठाकर आपको ज़्यादातर परेशान करते हैं जिनको वो अच्छी तरह से जानते हैं। तो पहला प्रयास करें शत्रु न बनाए। दूसरा कि शत्रु यदि बन जाते हैं तो पता कैसे करें। वैसे तो आजकल जो है अंधविश्वास ज़्यादा देखने को मिलता है कि कुछ लोग जो है कहीं ऐसा कुछ नहीं भी होता, लेकिन फिर भी उनके दिमाग में ये चीज़ एक भ्रम होती है कि मुझ पर कोई तंत्र मंत्र का प्रयोग किया गया है। वो कुछ चीज़ों से अंदाज़ा लगा लेते हैं, जैसे कि रात में ज़्यादातर जागना। दोस्तों, ज़्यादातर जागना कहीं ना कहीं राहु, शनि और केतु से प्रभावित होने के बाद या चंद्रमा से प्रभावित होने के बाद भी कुंडली में रात को इंसान जो है ज़्यादा जागता है, दिन में सोता है, और कुछ लोगों को दिन में भी नहीं। ये केवल एक कारण नहीं हो सकता है। और दूसरा क्या है कि उनको जैसे रात को मीठा ज़्यादा खाना, सूरज छिपने के बाद मीठे की ललक ज़्यादा लगना, इन चीज़ों से भी अंदाज़ा लगा लेते हैं। लेकिन सही विश्लेषण केवल प्रसन्न लगन और जन्म कुंडली से ही पता लग पाता है कि आप पर क्या इस तरह का कोई प्रयोग हुआ भी है या नहीं हुआ है। ये चीज़ें बड़े आसानी से आप लोगों को मिल जाती हैं, क्योंकि जब आप अच्छे से अपना जीवन जीने लग जाते हैं, वो फील्ड चाहे कोई भी हो, ऐसा नहीं है कि केवल ये कुछ फील्डों में इस तरह के प्रयोग देखने को मिलते हैं। ये तो आजकल आम हो चुके हैं, क्योंकि एक विशेष समुदाय है आज जो इस तरह के प्रयोगों में अहम भागीदारी निभाता है, क्योंकि उनका विशेष लक्ष्य भी कुछ ऐसा होता है कि वो इस धर्म को लेके जो है अच्छी सोच नहीं रखते हैं। वो लोग जो हैं कुछ ही पैसों में, चंद पैसों में आ, ऐसे रास्ते पर चला देते हैं जिसमें कुछ घरों का तो पूरा जीवन ही तबाह हो जाता है, पूरा परिवार ही बर्बाद हो जाता है इस तरह के प्रयोगों में।
तो मेरे उनसे भी निवेदन है कि भाई आप इस तरह का प्रयोग न करें, इंसानियत को याद रखें, क्योंकि एक छोटा सा जीवन है, इसमें ना शत्रु बने ना बनने दे और ना किसी को इस तरह के रास्तों पर चलने की सलाह दे। इस जीवन का आनंद स्वयं भी लीजिए, क्योंकि आप यदि विशेष विषय को लेकर चलते हैं और इस तरह के प्रयोगों में अहम भागीदारी निभाते हैं तो इसका खामियाजा कहीं ना कहीं दोस्तों आपको इसी जीवन में ज़रूर भुगतना होगा। तो इस विषय पर हमारा एक ही आपसे निवेदन है कि इस तरह के प्रयोगों में ना पड़ें, न अगर आप पर हुआ है तो वो कहीं भी हो सकता है। व्यापार करते हैं, व्यापार में आप पर कहीं ना कहीं लोग जो है इस तरह का प्रयोग कर देते हैं, आप अच्छे से आपका व्यापार चल रहा है तो व्यापार ठप हो जाता है। अब बच्चा अच्छा अच्छे से पढ़ रहा है तो बच्चे पर भी हम कई बार ये चीज़ें देखने को मिलते हैं कि फिर वो एकदम उसको पढ़ाई से नफरत हो जाती है, पढ़ाई के विषय पर वो आगे नहीं बढ़ पाता है। हेल्थ में कई बार इस तरह के इश्यूज देखने को मिलते हैं, बहुत लंबे प्रयासों के बाद मेडिसिन असर नहीं कर पाती है। और दोस्तों कई बार तो क्या है कि रिपोर्टों में ही कुछ या तो गलत आता है या रिपोर्टों में कुछ आता ही नहीं है। तो ये समस्त प्रकार के अगर ऐसी कोई दुविधाएँ आपके इर्द गिर्द है, आपको लगता है या है या नहीं भी है, तो आप हर चीज़ में इस मंत्र का प्रयोग कर, कर सकते हैं। बड़ा दुर्लभ मंत्र है, हनुमान जी का मंत्र है और काली इस कलयुग के साक्षात देवता है। और इस मंत्र का यदि शुद्धता के साथ आप सुबह शाम पाँच या दो मिनट आप यदि प्रयोग करते हैं तो मुझे निश्चित विश्वास है, मेरा एक अपना जो है खुद का आ, इस मंत्र के ऊपर हमने प्रैक्टिकल का रिसर्च की है और इसका अर्थ बड़ा अच्छा निकलता है। मंत्र है दोस्तों ओम हरि मरकटाय स्वाहा। अभी आपको स्क्रीन पर भी ये नंबर देखने को मिलेगा। बड़ा अद्भुत मंत्र है, बड़ा अद्भुत मंत्र है। यदि आप इसको नित्य सुबह शाम इसका जाप करते हैं, इसका पाठ करते हैं और हनुमान जी का ध्यान करते हैं तो निश्चित ही आपके शत्रु को सद्बुद्धि मिलेगी। परंतु दोस्तों मेरा एक निवेदन है, आप इस मंत्र का प्रयोग करने से पहले कोई मन में गलत मत सोचिएगा अपने शत्रु के प्रति, क्योंकि वो भी भगवान के संतान है। अभी केवल ईश्वर से इतनी ही प्रार्थना कीजिएगा कि प्रभु आप उसको भी सद्बुद्धि दीजिए, मैं उसका बुरा नहीं चाहता हूँ, वो भी अपना अच्छा जीवन जिए और मैं भी अपना अच्छा जीवन जीऊँ, उसका भी भला हो मेरा भी भला हो, मैं किसी का बुरा नहीं चाहता हूँ। परंतु मैं या तो उसकी कोई दृष्टि ऐसी आप पर पड़े, बुरी नज़र पड़ी हुई है या आप पर कोई प्रयोग हुआ है, तो उन सभी का निवारण आप मेरा इस मंत्र के माध्यम से करिएगा और मेरा मार्गदर्शन आप करिएगा। ऐसी प्रार्थना के साथ यदि आप नित्य इस मंत्र का जाप करते हैं तो दोस्तों इसका बड़ा अद्भुत परिणाम आपको मिलने वाला है। और यदि इस मंत्र का दूसरा प्रयोग जो है वो हम वीडियो के माध्यम से नहीं बताना चाहेंगे, क्योंकि कुछ लोग शायद उसका गलत प्रयोग कर लें। एक वो बड़ा दुर्लभ इसका प्रयोग है, वो आप विशेष कुंडली के अध्ययन पर भी आप उसकी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का विषय शत्रु पक्ष को लेके, ओम हरि मरकटाय स्वाहा।
अद्भुत मंत्र है, आप इसका प्रयोग अपने जीवन में कीजिए और इसका प्रभाव भी देखिए और कमेंट में जय गौ माता की जरूर लिखिएगा। सभी का भला सोचिएगा, बेजुबानों की सदा रक्षा करिएगा और अपना भी ध्यान रखिएगा, परिवार का भी ध्यान रखिएगा। इसी के साथ दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय गौ माता की, जय भारत माता की।